Hi everyone, welcome my channel Asha Saxena. कैसे हैं आप लोग? आज हम आपके साथ शेयर करने जा रहे हैं बहुत ही अच्छी चीज जो अब सीजन के अनुसार है। अभी सर्दी का मौसम स्टार्ट हो गया है और ड्राई स्किन वालों को सबसे ज्यादा प्रॉब्लम होने लगी है, क्योंकि ऑयली स्किन के लिए तो रिलीफ मिलेगा। ऑयली स्किन के लिए बिल्कुल रिलीफ इसलिए मिलेगा कि गर्मी में पसीने के कारण या फिर बहुत ज्यादा ऑयल की मात्रा बाहर निकलने से इरिटेशन होने लगता है ऑयली स्किन वालों को। लेकिन ड्राई स्किन के लिए ये दुर्भाग्यवश मौसम इतना खराब हो जाता है कि स्किन खिंची खिंची रहती है, सारा जो मॉइस्चर है हमारा गायब हो जाता है। मॉइस्चराइजर यूज करते हैं फिर भी हमारी स्किन काफी परेशान करती है, खिंची खिंची होने के कारण खुद को भी इरिटेशन होता है। या फिर कई बार किसी की एक्सेस में जब ड्राई स्किन होती है तो वो बिल्कुल क्रैक्स पड़ जाते हैं स्किन पर, और हमारी काफी ड्राई स्किन है इसलिए ड्राई स्किन वालों के बुढ़ापा भी जल्दी आता है और दूसरा स्किन भी काफी खिंची खिंची रहती है। और ये रिंकल्स वाली जो प्रॉब्लम होती है ऑयली स्किन वालों के नहीं होती है, ड्राई स्किन वालों के ही होती है। इसलिए ऐसे मौसम में ड्राई स्किन वालों को सबसे ज्यादा केयरफुल रहना चाहिए, क्योंकि सर्दी में और ज्यादा स्किन ड्राई हो जाती है। तो इसको मेंटेन करने के लिए, स्किन को मेंटेन करने के लिए हम आपके सामने कुछ टिप्स लेकर आए हैं और विश्वास है आपको वो पसंद आएगा। तो आप ध्यान से सुनिए कि अगर आपकी बहुत ज्यादा एक्सेस में ड्राई स्किन है तो सबसे पहले आप उठते ही फेस वॉश ना करें, क्योंकि जब हम सोकर उठते हैं तो हमारी स्किन थोड़ी सी नॉर्मल रहती है। उठते के साथ ही अगर हम फेस वॉश करेंगे तो उससे और भी ज्यादा हमारा मॉइस्चर निकल जाता है। हम अपनी स्किन को मेंटेन करने के लिए थोड़ा सा स्क्रबिंग कर सकते हैं, उसमें थोड़ी सी मलाई या रॉ मिल्क डाल सकते हैं। उस स्क्रब में मिक्स करने के बाद में फिर हम हल्के हल्के हाथ से फेस को क्लीन करेंगे तो उसमें हमारी स्किन भी क्लीन हो जाएगी और दूसरा मॉइस्चर भी हमारी स्किन को मिलेगा। तो ये काफी आसान तरीका है। हर घर में आजकल तो सभी लोग स्क्रब रखते हैं और नहीं है तो हम रख लेंगे। तो उसमें हम रॉ मिल्क घर में होता है या एक्सेस में आपकी ड्राई स्किन है तो फिर मलाई थोड़ी सी डाल ली मिक्स करने के बाद में, और फिर भी आपको थोड़ा लगता है कि और भी ज्यादा खिंचाव रहता है तो आप दो ड्रॉप हनी की डाल सकते हैं। हनी की मिक्स करने के बाद में आप हल्का सा फेस पर लगाएं, एक सेकंड लगाने के बाद में हल्का हल्का इस तरह से राउंड राउंड शेप में थोड़ा सा पाँच मिनट तक भी अगर करेंगे तो वो काफी होगा और सिंपल पानी से वॉश कर लीजिए, कोई दिक्कत ही नहीं है। तो ये टिप्स काफी यूजफुल है और काफी अच्छी है, इसके रिजल्ट भी अच्छे हैं, tanning भी दूर होती है, मॉइस्चर भी स्किन को मिलता है, नरिशमेंट भी मिलता है और दूसरा स्किन ग्लो भी करती है।
दूसरा टिप्स ये है कि देखिए, हम फेस पर सबसे पहले सोने से पहले जो भी सारे दिन की धूल मिट्टी है या सर्विस क्लास जो होते हैं उनको दिक्कत हो जाती है तो डस्ट वगैरह लगती है फेस पर, कितना भी हम कपड़ा बाँध लें या ग्लव्स पहन लें फिर भी लगती है। तो उस पोजीशन में सोने से पहले हम फेस को वॉश करेंगे। वॉश करने के बाद में थोड़ा सा नरिशिंग वाली बात स्किन को पहुंचाएँगे। जैसे कि हल्की सी घर पर सभी के ये मलाई और ये नींबू ग्लिसरीन का जो पेस्ट होता है वो भी आप तैयार कर सकते हैं। नींबू को निचोड़ कर इसका हम video पोस्ट कर देंगे किस तरह से हमको ये तैयार करना है सीरम। नींबू और ग्लिसरीन को, नींबू का रस निकालने के बाद में उसको छानने के बाद में ग्लिसरीन में मिक्स कर दीजिए, एक बॉटल में भर लीजिए। और उसके बाद में अगर आप सोने से पहले थोड़ा सा नरिशमेंट स्किन को देना चाह रहे हैं तो उसमें मलाई या रॉ मिल्क डालिए और फिर सारे फेस पर लगाने के बाद में हाथों पर भी लगा सकते हैं, बॉडी पर भी लगा सकते हैं, उसमें कोई किसी तरह का साइड इफेक्ट नहीं है। तो वो लगाने के बाद में आप उसको लगाकर सो जाइए। फेस वॉश धोने के बाद में उसको लगाना है, लगाने के बाद में सो जाइए, कोई किसी तरह का आपको प्रॉब्लम नहीं होगी। सुबह आप उठेंगे तो आप देखेंगे कि काफी स्किन जो ड्राई दिख रही थी वो ड्राई नहीं है, उसके अंदर काफी मॉइस्चर है। तो ये घरेलू टिप्स हम बता रहे हैं ड्राई स्किन वालों के लिए। दूसरा, एक फेस मास्क हमारे पास अगर टाइम है तो एक दिन जरूर लगाना चाहिए। आपके पास अगर वर्किंग वुमेन है या गर्ल है तो आपको अगर दिन में टाइम नहीं है तो कोई बात नहीं, रात को सोने से पहले आप कोई सा भी फेस मास्क लें और उसको फेस पर लगाएँ और लगाने के बाद में फिर <clears throat> five minute तक लगे रहने दें और उसके बाद में हल्के हल्के हाथ से धो लें। तो ये फेस मास्क हम आपको बताते हैं। ये देखिए, ये रूप मंत्रा का हल्दी चंदन का है फेस मास्क, काफी अच्छा है, इसके रिजल्ट काफी अच्छे हैं। जैसा कि आप जानते हैं कि रूप मंत्रा के सारे प्रोडक्ट आयुर्वेदिक हैं और आयुर्वेदिक होने के कारण इसमें जड़ी बूटियों का पूरा पूरा यूज किया गया है और फलों के रस और जड़ी बूटियों से जब ये फेस मास्क तैयार किया गया है तो इसका रिजल्ट काफी अच्छा है, स्किन ग्लो करती है। हमने इस फेस मास्क का रिव्यू भी किया था, आपने देखा होगा। तो इसके रिजल्ट बहुत अच्छे हैं। तो हम पहले खुद लगाकर किसी भी चीज को देखते हैं, उसके बाद आपके सामने लेकर आते हैं। तो ये अगर आप लेते हैं तो कोई मुश्किल चीज नहीं है, सिक्सटी ग्राम का है और एट्टी सेवन इसकी एमआरपी है। अगर आप ऑनलाइन मंगवाएंगे तो वो थोड़ा और सस्ता पड़ेगा।
इसका हम आपको लिंक ज़रूर डाल देंगे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में। और ये देखिए, ये ऑयली स्किन के लिए है। ये मड पैक है। इसमें ऑयल को एब्जॉर्ब करने वाली क्षमता है, क्योंकि इसमें किसी भी तरह का मॉइस्चर नहीं है, मड पैक है। दूसरा, ये पैक डी टेन पैक है। इसमें जो tanning हो जाती है स्किन पर, उसको भी रिमूव करने का काम करता है। इसके अलावा हम आपको बताते हैं जो हमको सबसे ज़्यादा पसंद है जो फेस मास्क, ये देखिए आप। ये फेस मास्क फेयर ग्लो का है, हल्दी चंदन फेस पैक है और इसका पैकिंग इस तरह से है, देखिए। वन के जी इसकी क्वांटिटी है और ज़्यादा कॉस्टली भी नहीं है, तीन सौ सात रुपये इसकी एमआरपी है। और इसकी खुशबू बहुत ही अच्छी है, इसमें सबसे ज़्यादा ड्राई स्किन के लिए जो मॉइस्चर मिलना चाहिए, नरिशमेंट मिलना चाहिए या tanning रिमूवल भी पैक है तो काफ़ी अच्छा है। आप इसको इतना सस्ता होने के बाद भी किसी तरह का कोई वो नहीं है कि भाई इसमें ड्राइनेस के लिए ड्राई स्किन के लिए और ज़्यादा नुकसान होता है, ये होता है। ये देखिए, हम थोड़ा सा ढक्कन खोलकर आपको बता रहे हैं। ये देखिए इस पैक में किसी भी तरह का हमको रोज वाटर या कुछ भी मिक्स करने की आवश्यकता नहीं है, क्योंकि इसमें खुद ही रोज वाटर मिक्स किया हुआ है। ये मैं हम स्पून से आपको बताते हैं। ये देखिए, इस तरह से ये लिक्विड फॉर्म में है, बहुत ज़्यादा लिक्विड भी नहीं है, थिकनेस है। और ये देखिए, इसके रिजल्ट इतने अच्छे हैं कि आप देखेंगे तो बहुत ही ज़्यादा स्किन को ग्लो, इंस्टेंट ग्लो एक बार पहुँचता है और काफ़ी हमारी स्किन को नरिश करता है। तो ये बहुत ही अच्छा है, देखिए खुशबू इसकी बहुत अच्छी है, खुशबू हम देख रहे थे। और ये देखिए आप, बिल्कुल भीनी भीनी खुशबू है, क्योंकि इसमें केसर, चंदन और हल्दी का पूरा मिश्रण है। फलों के रस को भी इसमें मिक्स किया गया है, जिससे कि इंस्टेंट ग्लो और सॉफ्ट कितना है, इसमें हनी का भी यूज किया गया है। और विटामिन ई का जो कैप्सूल होता है, अगर किसी के बहुत ज्यादा दाग धब्बे हैं तो इसमें पैक में मिक्स करके आप बिल्कुल लगा सकते हैं। अब देखिए हम आपको पैक लगा के बताते हैं। और अभी हमारा फेस तो क्लीन है, बाकी मेकअप हम कुछ नहीं करते हैं तो किया हुआ नहीं है। हम लगाने का तरीका और वॉश करने का तरीका आपको बताते हैं।
ये देखिए, इस तरह से हम एक फेस के अकॉर्डिंग हम खुद लगाएँगे तब भी अलग ही लेना चाहिए, काफ़ी है ये। ये देखिए आप, और इसको लगा के बताते हैं, ड्राई स्किन के लिए बेस्ट है और हमारी स्किन ड्राई है। सबसे बड़ी बात यह है, ड्राई स्किन होने के कारण स्किन काफ़ी मेंटेन करना ज़रूरी हो जाता है, क्योंकि अगर बहुत ज़्यादा ड्राइनेस बढ़ जाती है तो स्किन एकदम रिंकल वाली हो जाती है। तो रिंकल्स को मेंटेन करने के लिए बिल्कुल ड्राइनेस स्किन पर ज़्यादा नहीं आनी चाहिए। ये देखिए, हम डायरेक्ट लगाकर आपको बताएँगे। फेस क्लीन होना चाहिए। लगाने का तरीका देखिए, हमने कुछ भी मिक्स नहीं किया। इस वाले पैक को अगर आप परचेज करते हैं तो फिर आप बिल्कुल डायरेक्ट ही लगाइए। अगर किसी में थिकनेस बहुत ज़्यादा है तो उसमें आप बिल्कुल रोज वाटर मिक्स कर सकते हैं। फेस मास्क लगाने के बाद में बोलना नहीं चाहिए, लेकिन हम बराबर बोलेंगे क्योंकि आपको बताना है, हमको सिखाना है। ये देखिए, डायरेक्शन का पूरा ध्यान रखना चाहिए। अगर ये आँखों पर भी लग जाएगा तब भी कोई इसका नुकसान नहीं है, कोई दिक्कत वाली बात नहीं है। ये सारे फेस पर हमने इस तरह से लगा लिया है और सेवन टू टेन मिनट तक हम लगा रहने देंगे, उसके बाद में वॉश करेंगे। अब भी वीडियो काफ़ी लंबा हो जाएगा, इसलिए हमको आपको बताना था तो वॉश करना पड़ेगा। अगर आप रेस्ट कर रहे हैं तो रोज वाटर में डिप करके कॉटन पैड लगा सकते हैं, जिससे कि अच्छे से आँखों को भी रेस्ट मिलेगा, रिलीफ मिलेगा। तो चलिए बताते हैं आपको कि किस तरह से वॉश करना है। ये घर बैठे अपनी स्किन को मेंटेन करने का तरीका है जो हमने आपको बताया है।
आप सेल्फ अगर घर पर लगाते हैं तो बिल्कुल भी आ, बोले नहीं, काम कुछ भी आप कर सकते हैं, कोई दिक्कत नहीं। अभी सर्दी का थोड़ा मौसम है तो हमने नॉर्मल पानी ही लिया है। गर्मी के मौसम में चिल्ड ले सकते हैं और तेज ठंड में और थोड़ा गुनगुना भी ले सकते हैं। अभी हम इसको पहले हल्का सा गीला करेंगे जिससे कि पैक स्किन से अलग हो जाए। अभी हमारा पैक ज़्यादा ड्राई नहीं है, इसलिए हम आपको केवल बता रहे हैं। या फिर नैपकिन को डिप करके आप पूरे फेस पर डाल सकते हैं स्टीम, जिससे कि पैक थोड़ा स्टीम भी मिल जाती है और पैक स्किन से अलग हो जाता है। तो ये अब बताते हैं आपको। इस तरह से करने से हल्का सा हमारा पैक बिल्कुल स्किन से अलग हो गया है और आसानी से वॉश हो सकता है। अभी डायरेक्ट फेस मास्क को कभी भी खींचते हुए नहीं वॉश करना चाहिए। ये देखिए, बहुत आसानी से अगर स्किन से अलग पैक किया हुआ है तो वॉश हो जाएगा अच्छे से। ये इस तरह से।
फ्रेंड्स, ये हमारे जो ड्राई स्किन को मेंटेन करने का जो हमने तरीका आपको बताया है घर बैठे, ये आप देख रहे हैं कि इंस्टेंट ग्लो इस तरह से आया है और काफ़ी मॉइस्चर हमारी स्किन को पहुँचा है। अगर ये video आपके लिए यूजफुल रहता है और आपको video पसंद आता है थोड़ा भी, तो लाइक करिए, शेयर करिएगा, कमेंट बॉक्स में कमेंट ज़रूर करिएगा, क्योंकि ये video काफ़ी यूजफुल रहेगा आप सभी के लिए सर्दी के मौसम में। अगर अपन ड्राई स्किन वाले अपने आप को बुढ़ापे से दूर रखना चाहते हैं, रिंकल से दूर रखना चाहते हैं या फिर tanning से दूर रखना चाहते हैं, तो घर बैठे आप आसानी से इस उपचार के जरिए अपने स्किन को मेंटेन कर सकते हैं। तो इसी के साथ आपसे विदा लेते हैं और नेक्स्ट video में फिर बहुत जल्दी ही मिलेंगे। तब तक के लिए बहुत बहुत धन्यवाद। Okay, bye, thank you.